हेलो गाइज, मैं हूं पप्पू और आज इस वीडियो में हम जानेंगे जीवाश्म ईंधन किसे कहा जाता है। और हाँ साथी, आपसे पूछा जा सकता है जीवाश्म ईंधन क्या है, जीवाश्म ईंधन की क्या परिभाषा होती है, तो आप यही चीज़ लिख दीजिएगा, आपको नंबर इजीली मिल जाएगा। तो देखिए, कोयला, पेट्रोल, डीजल, मिट्टी का तेल, प्राकृतिक गैस का निर्माण सजीवों के मृत यानी लाश का कुछ भाग बच जाने से होता है, अतः इनको जीवाश्म ईंधन कहते हैं। यानी ये जो आप देख पा रहे हैं कोयला, पेट्रोल, डीजल, मिट्टी का तेल, प्राकृतिक गैस, ये सभी क्या है, एक जीवाश्म ईंधन है। यानी कुल मिलाकर आसानी से कहा जाए तो आज से करोड़ों वर्ष पहले पेड़ पौधे, हम हो गए, आप हो गए, जितने भी पंछी हो गए, जितने भी जानवर हो गए, यानी सभी के सभी जीव भूकंप और विस्फोट के कारण मर गए थे और मरने के बाद वे सभी के सभी ज़मीन के अंदर दफन हो गए थे। तो ज़मीन के अंदर दफन हुए तो ताप और दाब के कारण कहीं पर ये पेट्रोल बन गए, कहीं पर कोयला बन गए, कहीं पर डीजल बन गए, कहीं पर मिट्टी का तेल बन गया, कहीं पर प्राकृतिक गैस बन गया। तो यही सब हमारा हो जाता है जीवाश्म ईंधन। अगर आपसे ये पूछा जाता है कि जीवाश्म ईंधन कैसे बनता है तो आप सिंपल भाषा में कह दीजिएगा कि जीवों के मरने के बाद जितने भी उनके शरीर का कुछ भाग बच जाता है, सड़ गल कर वो कोयला में, पेट्रोल में, डीजल में, मिट्टी के तेल में और प्राकृतिक गैस में बदल जाता है और वही हो जाता है जीवाश्म ईंधन। तो I hope इस वीडियो से आप सीख चुके होंगे कि जीवाश्म ईंधन किसे कहा जाता है। तो अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कीजिएगा और ऐसे ही मज़ेदार वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।